नमस्कार दोस्तों आप देखें टेक्नो शोनक चैनल मैं नमें शोनक चक्रवर्ती और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने गूगल नोलेजपलों को क्लेम किया हुआ है और आपका रिस्पॉंस नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए और वो क्यों नहीं में पूछा है कि हम लोगों ने नोलेजपलों क्लेम किया है पर वो उसका रिस्पॉंस अब भी भी नहीं आ रहा है एक हफ्ता हो गया है पांस दिन हो गया है तीन दिन हो गया है लेकिन उसका जो रिस्पॉंस है वो आ ही नहीं रहा है तो मैंने क्या किया कली मैंने गूगल क उसको एक mail किया, जो Google की search team है, उसको email किया, तो Google ने मुझे within 5 hour जो है reply दिया, वो क्या reply दिया है, मैं आपको दिखाता हूँ. ये देखिए, ये देखिए, मैंने इदर ये लिखा था कि, लोग मुझे से ये पूछ रहा, तो Google ने ये क्या लिखाया, ये देखिए, ये ये देखिए, आप देखिए सकते है, Google search team की तरफ से आया है, Hi Seaner, there isn't any timeline to provide you at this time as the precautionary health measures for our support specialist in light of COVID-19, we are operating with a limited team, thanks for your patience as verification may take longer than usual, Google, मतलब क्या बोल रहा है, Google, Google ये बोल रहा है, कि हम लोग जो है, एक limited team, बहुत ही क्योंकि, आपको पता ही है, Google के जो employees है, और जो बाकी, जो सारे employees है, वो work form हो या नहीं, घर से काम कर रहे है, और सारे जातर घर पर बैठे हुए है, तो Google ये बोल रहा है, कि हम एक limited team के साथ, बहुत ही कम team के साथ काम कर रहे है, और जिसकी वज़े से, यहाँ पर, देखिए, ये clearly Google ने जो है, यहाँ पर mention किया हुआ है, there isn't any timeline to provide you at this time, मतलब आपका जो verification है, वो एक दिन में भी हो सकता है, एक हफते में भी हो सकता है, एक महीने में भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, Google ने ये साथ clear कर दिया मुझे, कि इसका कोई timeline नहीं है, हम कोई exact time नहीं दे सकते कि एक अफ़े के अंदर ही होगा या एक महिने के अंदर ही होगा और यह दिखिए we are operating with a limited team यह Google ने बोली दिया है तो यहाँ पे यहाँ पे भी Google ने mention कर दिया as verification may take longer than usual मतलब usually जितना verification का time लगका था यानकी three to four days है ना three to four days उसका एकदम मतलब average time था तो उससे जाधा का time लग सकता है यह Google ने पूरा mention किया हुआ है तो यहाँ पे और भी Google ने दिया हुआ है कि at this time your request is currently being processed you should receive a notification once your submission has been reviewed we will get back to you as soon as we have an update तो इसमें Google ने यह बताया हुआ है कि आपका आपने एक बर जो verification दे दिया claim कर दिया तो आपका जो है वो process हो जाएगा हम लोग जैसे हम लोग आपका यह review करेंगे तो हम लोग आपके पास आएंगे आपको email करेंगे तो यहाँ पे दिखावाए regarding आनिल Google search team गूगल search support team तो मतलब यह आनिल जो है Google search support team के जो है employee है उन्होंने मुझे यह mail किया है Google team की तरफ से तो अब यहाँ पे बात यह आती है तो उन्होंने clearly देखे clearly mention कर दिया है कि एक बार हम लोग देख ले तो हम लोग आपके पास वापिस आएंगे आपको email जरूर करेंगे यह इधर यह बताया गया कि यह लोग email जरूर करेंगे लेकिन उस पर time लग सकता है लेक अगर आप एक से ज्यादा बार करोगे दो बार करोगे तीन बार करोगे चार बार करोगे थो उनके पास एक message का बहुत बड़ा गुच्छा बन जाएगा तो यह उनके लिए मुश्किल होगा कि वो message को choose कर क्योंकि वो message को खोले देंगे यह तो same message है पिछले वाला तो मतलब अगर उनका time list होगा तो आपका भी time list होगा आपको भी जो है verification करवाने में verification उसका प्रोसेस होने में time लाएगा तो क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि एक बार अगर आपने भर दिया form तो आप wait कीजिए क्योंकि इधर कोई भी time limit नहीं है तो आप wait कीजिए चाए एक दिन हो एक हफ्ता हो एक महिना हो आप wait कीजिए पर second बार, third बार, fourth time जो है submit मत कीजिए क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो उनके पास message का एक बहुत बड़ा गुच्छा हो जाएगा तो उनको ही problem होगा आपका message जुनने में और फिर आपको ही problem होगा कि आपका यह verification process में late होगा बहुत तो मैं आशा करूँगा कि आपको यह मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा मैंने आप लोगो के ही request पे मैंने यह वीडियो बनाया, मैंने कल Google को mail किया Google ने within 5-7 hours मुझे यह reply किया तो मैं आशा करूँगा कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो यह वीडियो को like किजिए, मेरे चनल को subscribe कीजिए और घर पे रहिए, stay safe, stay at home और सबसे बचके रहिए, coronavirus से बचके रहिए, एक मिटर का, दो मिटर का distance cover कीजिए और अगर आपके आसपड़ोस में किसी का coronavirus हुआ है, तो वहाँ पे निकलने से मचिए खासकार बच्चों को निकलने मत दीजिए, क्योंकि उनको मतलब बहुत बोर हो रहा होगा लेकिन बोरियत सहलेंगे, लेकिन जान तो सबसे कीमती है न, बोर हो भी सकते है घर पर, लेकिन जान चलिया है, तो उससे सादा लॉस क्या हो सकते है तो मैं आशकर हो कि आपको ये वीडियो पसंद रहा होगा, तब तक के लिए take care, जय हिंद, वंदे मातरम